2014 के महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव की बात करें तो पाँच साल पहले Asaduddin Owaisi की पार्टी एआईएमआईएम ने राज्य विधानसभा चुनाव में धमाकेदार एंट्री की थी। पहली बार उनके दो विधायक जीते थे, लेकिन उन पर सबसे बड़ा इल्ज़ाम ये था कि मुस्लिम वोटों का बंटवारा कराने के लिए उन्होंने बीजेपी की फंडिंग पर चुनाव लड़ा और बीजेपी की रणनीतियों को कामयाब बनाया। उस चुनाव में बीजेपी, कांग्रेस, एनसीपी को सत्ता से बाहर कर खुद सरकार बनाने में कामयाब हुई थी। आपको बता दें, नतीजे आने के बाद ओवैसी से ही ओवैसी पर लगने वाले इल्ज़ाम के बारे में पूछा भी गया था। उनसे पूछा गया था कि क्या ये सही है कि आपने बीजेपी को मदद पहुंचाने के लिए महाराष्ट्र का चुनाव लड़ा। ओवैसी का जवाब था, चलिए कुछ देर के लिए हम इस इल्ज़ाम को मान भी लेते हैं, लेकिन कांग्रेस और एनसीपी के लोग ये बताएं कि हमने तो सिर्फ 24 सीटों पर चुनाव लड़ा था, जिन पर हमारी वजह से वो लोग हार गए, लेकिन ये दोनों पार्टियां उन 205 सीटों पर क्यों हार गई जिन पर हम चुनाव नहीं लड़ रहे थे। जिन 24 सीटों पर हमने चुनाव लड़ा, अगर कांग्रेस एनसीपी वो जीत भी जाती तो भी उनकी सरकार नहीं बनती, क्योंकि वो महज तिरासी सीटें ही जीत पाए थे। लेकिन अब पासा उल्टे पलटते हुए देखे जा रहा है। अब ऐसा लग रहा है कि ओवैसी एनसीपी कांग्रेस की जीत को लेकर भड़कते हुए दिखाई दे रहे हैं। जिस तरह से अभी महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव हुआ, उसमें एनसीपी एआईएमआई से जीतती हुई नजर आई थी, बाजी मार ली थी उन, उन्होंने ओवैसी की पार्टी से। उसको देखते हुए ऐसा लग रहा है कि ओवैसी अब अपनी भड़ास निकालते हुए देखे जा रहे हैं। बता दें कि इस बार ओवैसी इसलिए में चर्चा में भी हैं, उनके भाषण इसलिए चर्चा में भी हैं कि महाराष्ट्र में उनके हिस्से तो दो सीट ही लगी थी, लेकिन कई सीटों पर उनके उम्मीदवार कांग्रेस एनसीपी से ज़्यादा वोट पाकर भी जीतते जीतते रह गए थे, यानी कि हार गए थे। इसी को लेकर अब ओवैसी पर निशाना भी साधा जा रहा है, जिस तरह से वो एनसीपी कांग्रेस की जीत को लेकर भड़कते हुए दिखाई दे रहे हैं। SPN9news से नाज़मिन की रिपोर्ट।